Hello everyone, how are you, कैसे हैं आप? हम बात कर रहे हैं NRC के बारे में। NRC क्या है, भारत में नागरिकता कैसे प्राप्त की जाएगी, NRC रजिस्टर का क्या मतलब है और आ, क्या इसमें मुख्य बातें हैं, इन सब के बारे में आज मैं बात करूँगा। तो जल्दी से जुड़ जाइए अपने इस फेवरेट चैनल आपके Vidhik Shiksha से और समझिए NRC के बारे में। बहुत कम शब्दों में, बहुत ब्रीफ में आपको जानकारी दूँगा। इन बातों को समझिए भी और देश में जागरूकता फैलाने के लिए इस लेक्चर को शेयर भी करिए। आपके शब्दों में आपकी बात आपके साथ। जानते हैं NRC क्या है? तो राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर NRC को असम राज्य में अपडेट कर दिया गया है, जिसमें लगभग 20 लाख लोगों के नाम ऐसे हैं जिनको नागरिकता से वंचित किया जाना है, उसको वापस से अपडेट किया गया और लगभग साढ़े तीन चार लाख कुछ लोग हैं जो उस रजिस्टर में नहीं आ रहे हैं। असम में NRC को सबसे पहले 1951 में नागरिकों, उनके घरों और उनकी प्रॉपर्टीज को जानने के लिए तैयार किया गया था। राज्य में NRC को अपडेट करने की मांग 1975 में ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन द्वारा उठाई गई थी। फिर 1985 में आया असम अकॉर्ड या असम समझौता। बांग्लादेश की स्वतंत्रता से एक दिन पहले 24 ऑफ मार्च 1971 की आधी रात को राज्य में प्रवेश करने वाले बांग्लादेशी शरणार्थियों के नाम मतदाता सूची से हटाने और वापस बांग्लादेश भेजने के लिए इसे बनाया गया था। आसाम की कुल आबादी लगभग 33 मिलियन है। यह एकमात्र राज्य है जिसने NRC को अपडेट किया है, जिसको आपको जानना चाहिए वो है असम। NRC की प्रक्रिया 2013 में सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर फिर से शुरू की गई थी। तो NRC को कैसे अपडेट किया गया है यह भी आपको जानना चाहिए। यदि कोई भी असम के नागरिकों की चयनित सूची में अपना नाम देखना चाहता है तो उसे 25 मार्च 1971 से पहले राज्य में अपना निवास साबित करना होगा। इसके लिए कुछ दस्तावेज उसे जमा करने होते हैं। इन दस्तावेजों को लिस्ट ए या सूची ए के दस्तावेज कहा जाता है। यदि कोई दावा करता है कि उसके पूर्वज आसाम के मूल निवासी हैं, इसीलिए वह भी आसाम का निवासी है और उसे भारत की नागरिकता मिलनी चाहिए, तो उसे कुछ दस्तावेज फॉर्म के साथ जमा करने होंगे जो लिस्ट बी में है। लिस्ट ए में जो दस्तावेज मांगे गए हैं वो आपके सामने स्लाइड में है, आप देखें। सबसे पहला है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च 1971 तक इलेक्टोरल रोल, दूसरा है 1951 का NRC, तीसरा है अगर कोई रेंट पे किराए पर रह रहा है तो किरायादारी का रिकॉर्ड या किराया नामा, चौथा है नागरिकता प्रमाण पत्र जिसे हम कहते हैं सिटीजनशिप सर्टिफिकेट। लिस्ट ए का पांचवां दस्तावेज है स्थायी निवासी प्रमाण पत्र जिसे हम कहते हैं डोमिसाइल सर्टिफिकेट। सूची ए में जो छठवां नंबर का दस्तावेज है वो है पासपोर्ट। फिर सातवें दस्तावेज में आता है बैंक या लाइफ इंश्योरेंस का कोई डॉक्यूमेंट। फिर आठवें नंबर पर आता है स्थायी आवासीय प्रमाण पत्र।
फिर नाइन्थ नंबर पे आता है शैक्षिक प्रमाण पत्र और अदालत के आदेश के कोई रिकॉर्ड। और दसवें नंबर पे आता है शरणार्थी पंजीकरण प्रमाण पत्र, जिसे हम कहते हैं रेफ्यूजी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। तो लिस्ट ए में कुछ दस्तावेज हैं जो मैंने आपको सूची बताई, टेन डॉक्यूमेंट्स हैं। अगर कोई इन दस में से कोई दस्तावेज ले जा करके अपने फॉर्म के साथ जमा करता है तो वो व्यक्ति असम का नागरिक समझा जाएगा। अगर किसी के पास ये दस्तावेज नहीं है और वो लिस्ट बी के दस्तावेज जमा करना चाहता है तो फॉर्म के साथ उसे कुछ दस्तावेज जमा करने होंगे जो आपके सामने स्लाइड में हैं। तो सबसे पहला है भूमि के दस्तावेज, कोई प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट है वो। फिर दूसरा है बोर्ड या विश्वविद्यालय का प्रमाण पत्र, अगर उसने वहां से पढ़ाई की है किसी यूनिवर्सिटी से या स्कूल से तो वो। तीसरा है बर्थ सर्टिफिकेट कि उसका जन्म आसाम में हुआ है, किसी हॉस्पिटल का सर्टिफिकेट। चौथा नंबर पे आता है बैंक, एलआईसी, पोस्ट ऑफिस के कोई रिकॉर्ड। पांचवें नंबर पे आता है राशन कार्ड। छठवें नंबर पर आता है मतदाता सूची में नाम, जिसे वोटर आईडी आप कहते हैं। सातवें नंबर पर आता है कानूनी रूप से स्वीकार्य कोई अन्य दस्तावेज जो कोर्ट जिसे स्वीकार्य बनाता है। या आठवें नंबर पर अगर कोई महिला विवाहित है और विवाह के आधार पर वो ये कहती है कि वो असम की नागरिक, भारत की नागरिक है, तो उसे सर्कल अधिकारी या ग्राम पंचायत सचिव से कोई प्रमाण पत्र जमा करवाना होगा। तो अगर इनमें से कोई डॉक्यूमेंट किसी के पास में है तो वो डॉक्यूमेंट जमा करके NRC में अपना नाम जुड़वा सकता है। ये है राष्ट्रीय रजिस्टर है सिटीजन्स के लिए और जिनमें इनके नाम हैं वो भारत के नागरिक हैं। तो आप देखें कितनी आसान सी बात है, इनमें से कोई दस्तावेज, अगर कोई व्यक्ति भारत का नागरिक है तो इनमें से कोई दस्तावेज उसके पास में होगा ही होगा और जिसके पास ये दस्तावेज होगा वो भारत का नागरिक माना जाएगा। तो मुझे बताइए कहां से कहां तक ये दस्तावेज या ये प्रक्रिया गलत दिखाई पड़ रही है आपको? कोई भी व्यक्ति जो भारत में जन्मा है उसके पास आज की डेट में बर्थ सर्टिफिकेट तो होगा ही होगा, या उसके पास इनमें से कोई डॉक्यूमेंट तो होंगे ही होंगे। ऐसा कैसे हो सकता है आप बताइए कि कोई व्यक्ति भारत का नागरिक है या भारत में रह रहा है और उसके पास इनमें से कोई डॉक्यूमेंट ना हो, कोई भी डॉक्यूमेंट ना हो, ये संभव नहीं है। तो ये रजिस्टर है जो देश में घुसपैठियों को बाहर करने के लिए है और मुझे लगता है कि भारत का नागरिक होने के नाते आपको और हमें, हम सभी को इसका समर्थन करना चाहिए। फिर दूसरी बात ये, मान लीजिए किसी का नाम रजिस्टर में किसी कारण से नहीं है या डॉक्यूमेंट देने के बाद भी नहीं हो पाया, तो क्या वो तुरंत घुसपैठिया हो जाएगा या रेफ्यूजी हो जाएगा? इसका आंसर है नहीं। बहुत सारे ट्रिब्यूनल्स बनाए गए हैं जहां व्यक्ति जा करके अपनी बात रख सकता है, न्यायालय की प्रक्रिया है जहां पर में उसको उसके अधिकार संरक्षित करने का हक मिलेगा। अगर मान लीजिए ट्रिब्यूनल से भी उसे रिफ्यूज कर दिया जाता है और वो चाहता है कि उसकी सुनवाई हो, तो वो सीधे हाई कोर्ट जा सकता है अपने बातों को रखने के लिए, और सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा हमेशा ही खुला है। तो किसी के भी अधिकार नहीं छीने जा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ घुसपैठियों को बाहर किया जा रहा है जो देश की सीमाओं को सुरक्षित करने और नागरिकों के अधिकारों को संरक्षित करने के लिए ही आवश्यक हैं। तो आज आपने जाना एक्चुअल में NRC क्या है, NRC में किसी का नाम कैसे जुड़ेगा और ये कहां लागू है। कृपया बातों को ध्यान से समझिए, अफवाहों में मत आइए और देश के कानून को जानते रहिए। आप सबको बहुत सारी शुभकामनाएं और देश में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए सभी को बहुत धन्यवाद। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। इसी चैनल पर जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।